दोस्तों आपने बहुत से प्यारे प्यारे समुद्री जीवों को देखा होगा जो दिखने में बहुत क्यूट होते हैं, लेकिन आज की वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ कुछ ऐसे जलीय जीवों को जो दिखने में तो आपको बहुत सिंपल लगेंगे लेकिन होते हैं वो बहुत जहरीले। तो वीडियो को आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है, क्योंकि आज की वीडियो में अपन एक के बाद एक खतरनाक जलीय जीवों से रूबरू करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर एक पर है StoneFish. इस दुनिया में कई हजार से ज्यादा मछलियों की प्रजातियां पाई जाती हैं, लेकिन इन सब में सबसे डेंजरस होती है StoneFish, क्योंकि इसके जहरीले होने का कारण है इसके पीठ पर तेरह स्पाइंस का होना, जिनमें हर स्पाइंस में जहर भरा होता है। और ये मछली रेत में छुपकर अपने शिकार का इंतजार करती है। इस मछली की यही सबसे बड़ी खासियत होती है कि ये मछली रेत में या फिर पत्थरों में बड़ी आसानी से छुप जाती है और ये एकदम अदृश्य हो जाती है, जिससे कभी कभी ऐसा होता है कि इंसान इनके संपर्क में आ जाता है और इसके स्पाइंस द्वारा जहर इंसान के शरीर में पहुंच जाता है और इसका जहर इतना खतरनाक होता है कि इसकी वजह से इंसान की मौत भी हो सकती है। एक्चुअली ये तीस सेंटीमीटर लंबी मछली की एक खासियत यही भी होती है कि ये मछली पानी से बाहर कई घंटों तक जिंदा रह सकती है। नंबर दो पर है blue ringed octopus. Actually इस जानवर को देखकर इंसान को ऐसा लगता है कि ये उनके लिए खतरनाक तो बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दूं ये आपकी सोच से सौ गुना ज्यादा खतरनाक होती है। दरअसल एक सौ साठ फीट की गहराई में रहने वाला यह ऑक्टोपस कुछ ही मिनटों में कई लोगों को मौत के घाट उतार सकता है, क्योंकि ये ऑक्टोपस बहुत जहरीला होता है और इनका जहर इतना खतरनाक होता है कि ये एक बार में छब्बीस लोगों को मार सकता है। अगर आप अनजाने में किसी भी तरह से इसके संपर्क में आ गए तो आपसे ज्यादा बदनसीब इंसान इस दुनिया में कोई नहीं होगा, क्योंकि ये पहले तो एक आम ऑक्टोपस की तरह दिखाई देती है, लेकिन इसे जैसे ही खतरा महसूस होता है तो इसके शरीर पर ब्लू रिंग दिखाई देने लगती है, जिसका मतलब होता है कि ये जहर छोड़ने के लिए पूरी तरह से तैयार है। तो इसके इस कार्यक्रम को देखकर तो मेरा यही कहना है कि आप किसी भी ऑक्टोपस के पास ना जाएं। अब नंबर तीन पर है box jellyfish. वैसे तो इस दुनिया में jellyfish की दो हजार से भी ज्यादा प्रजातियां पाई जाती हैं, जिसमें से jellyfish की सत्तर प्रजातियां ऐसी हैं जो इंसान को नुकसान पहुंचा सकती हैं और इनमें से भी सबसे ज्यादा खतरनाक होती है ये box jellyfish. एक्चुअली इस मछली का नाम इसके शरीर के ऊपर रखा गया है। दरअसल इस मछली का शरीर एक डिब्बे के आकार का होता है, जिनके पास लंबे और पतले पैर होते हैं, जिनसे यह जहर छोड़ता है और इनका जहर इतना खतरनाक होता है कि ये अगर इंसान को काट ले तो उसकी मौत कुछ ही मिनटों में हो सकती है। अब नंबर चार पर है cone snail. ये समुद्री जीव cone snail या फिर शंकु घोंघा के नाम से जाना जाता है। और एक बात और बता दूं मैं आपको इसके बारे में कि इसको आप एक आम जीव समझने की कोशिश मत करना, क्योंकि ये इंसानों के लिए खतरे की घंटी होता है। और अगर आपको ये समुद्र के आसपास कहीं भी दिखे तो इसे देखकर तुरंत इससे दूर भाग जाओ, क्योंकि ये जीव दिखने में तो एक सिंपल सा लगता है लेकिन होता बहुत जहरीला है और ये जीव इंसानों के लिए बहुत घातक हो सकता है। और इसका जहर इतना खतरनाक होता है कि इसके काटते या तो शिकार को लकवा मार जाता है या फिर कुछ ही देर में उसकी मौत हो जाती है। तो दोस्तों मेरे कहने का मतलब यही है कि आज की वीडियो में मैंने जो आपको चार समुद्री जीव दिखाए, अगर ये आपको कहीं भी समुद्र के आसपास दिखाई देते हैं तो आप इन्हें देखकर तुरंत दूर भाग जाएं, क्योंकि ये इंसानों के लिए बहुत खतरनाक होते हैं और ये उनके लिए बहुत घातक भी सिद्ध हो सकते हैं। तो दोस्तों ये थे कुछ समुद्री जीव जो इंसानों के लिए बहुत खतरनाक होते हैं, जिनके बारे में आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला था। वैसे आप इन समुद्री जीवों के बारे में कुछ कहना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हो, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें। साथ ही में ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।